दोस्तों, महाराष्ट्र चुनाव में कितनी बड़ी धांधली हो रही है, आप इसका उदाहरण देखिए। धन बल का पूरा प्रयोग किया जा रहा है। चुनाव आयोग आंखें मूंद कर सो रहा है। महाराष्ट्र चुनाव जीतने के लिए भाजपा ने हर दांव खेलना शुरू कर दिया है। NDA में शामिल सभी नेताओं को 25-25 करोड़ रुपए भेजे जा रहे हैं। पुणे में एक कार से 5 करोड़ रुपए मिले हैं। जी हां, 5 करोड़, ये कोई नकली नोट नहीं है, सब के सब असली हैं। sanjay raut ने आरोप लगाया है कि सीएम एकनाथ शिंदे भेज रहे हैं पैसे, 50 करोड़ का है वादा। महाराष्ट्र चुनाव से पहले पुलिस ने पकड़ी नकदी से भरी कार। देश के हर चुनाव में धन बल का प्रयोग होता है, लेकिन चुनाव आयोग कोई ठोस कदम नहीं उठा पाता। आचार संहिता लागू है। भाजपा महाराष्ट्र चुनाव पैसे के दम पर जीतने की कोशिश कर रही है। sanjay raut ने आरोप लगाते हुए कहा कि एकनाथ शिंदे ने अपने लोगों को चुनाव जीतने के लिए 50-50 करोड़ रुपए देने का वादा किया था, तो उसकी पहली इंस्टॉलमेंट 15 करोड़ रुपए की भेजी जा रही है। संगोला के जो गद्दार आमदार थे उनको ये पहली इंस्टॉलमेंट जा रही थी। यही आरोप शरद पवार गुट के नेता रोहित पवार ने भी लगाया है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि सत्ताधारी पार्टी के उम्मीदवारों को चुनाव की पहली इंस्टॉलमेंट के तौर पर 25-25 करोड़ रुपए दिए जाने की चर्चा है। तो आप अंदाजा लगाइए कि किस तरीके से एक कार में, खबर सुनकर हैरान हूं कि एक कार में 5 करोड़ रुपए पैसे मिले हैं और वो भी नगद। सारे की सारे नोटें असली हैं, कोई भी नकली नहीं। पांच पांच सौ रुपए की नोट से भरी ये कार, इनोवा की व्हाइट कार पूरी तरीके से पकड़ी गई है। तो महाराष्ट्र चुनाव में आचार संहिता लागू है और ऐसे समय में चुनाव आयोग अपनी आंखें मूंद कर सो रहा है। भारतीय जनता पार्टी हर दांव चलने के लिए तैयार है। sanjay raut ने साफ तौर पर जो आरोप लगाया है कि एकनाथ शिंदे के आदेश पर ये सारे पैसे राज्य में भिजवाए जा रहे हैं। अंदाजा लगाइए आप, एक कार में 5 करोड़ रुपए, किस तरीके की धांधली हो रही है और चुनाव जीतने के लिए क्या कुछ हरबा अपनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार ये कहते थे कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, लेकिन उन्हीं के पार्टी के प्रत्याशियों के पास ये पैसे पहुंचाए जा रहे हैं, क्योंकि जो आरोप लगा है अभी तक उस आरोप का कोई जवाब नहीं आया है। सीएम एकनाथ शिंदे ने अभी कुछ भी इस पर जवाब नहीं दिया है कि ये सारे पैसे हमारे तरफ से नहीं भिजवाए जा रहे हैं। sanjay raut ने यह भी कहा कि 150 से ज्यादा प्रत्याशियों के पास पैसे पहुंच चुके हैं, हम उसकी जांच करा रहे हैं, किस तरीके से जानना चाहते हैं कि ये पैसे कहां से आ रहे हैं। sanjay raut ने साफ तौर पर यह आरोप लगाया कि जो खरीदो फरोख्त हुई थी विधायकों की, अब उसी पैसे से चुनाव लड़ने के लिए महायुति गठबंधन पूरी तैयारी कर चुका है, लेकिन चुनाव आयोग को यह खबर नहीं पता है। चुनाव आयोग उस पर कार्रवाई नहीं करेगा। देखिए पहली खबर, महाराष्ट्र चुनाव से पहले पुलिस ने पकड़ी नकदी से भरी कार, 5 करोड़ से अधिक का कैश बरामद।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले पुलिस ने एक कार जब्त की है। कार से भारी मात्रा में कैश बरामद किया गया है। कैश की गिनती जारी है। आशंका जताई जा रही है कि कुल कैश पांच करोड़ रुपए से ज्यादा का है। पुणे के खेड़ शिवपुर टोल प्लाजा के पास एक गाड़ी के अंदर से करोड़ों रुपए कैश बरामद हुए। देखिए दूसरी खबर, पुणे में कार से मिले पांच करोड़ रुपए, sanjay raut बोले सीएम शिंदे भेज रहे हैं पैसे, पचास करोड़ रुपए का है वादा। तो दोस्तों, जिस तरीके से हरियाणा चुनाव में भी आपने देखा होगा कि कहीं पर खबर आई कि पचास लाख रुपए, तो कहीं पर पांच लाख दस लाख की खबर आती थी, लेकिन महाराष्ट्र में जो सबसे बड़ी खबर है कि पांच करोड़ रुपए, वो भी एक कार के अंदर से। एक कार और थी जिसको किसी का फोन आने के बाद उसको जाने दिया गया है। तो आप अंदाजा लगाइए कि जिस बात की आशंका जताई जा रही थी कि भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से महाराष्ट्र चुनाव जीतना चाहती है, क्योंकि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुर्सी महाराष्ट्र चुनाव पर टिकी है। अगर महाराष्ट्र चुनाव हार जाते हैं तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुर्सी पर सवाल खड़ा होने लगेगा और उनको हटाने की जो तैयारी की जा रही है वो पूरी तरीके से की जाएगी। तो पूरी तरीके से चुनाव जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने तमाम कोशिशें पूरी कर ली है। अब ये पैसा पकड़ाया है तो साफ तौर पर sanjay raut ने जो आरोप लगाया है कहीं ना कहीं अभी तक उसका कोई जवाब नहीं आया है। sanjay raut ने कहा कि पुणे में कल दो गाड़ियां पकड़ी गईं, उनमें लगभग पंद्रह करोड़ रुपए थे। आपको पता होगा कि मैंने कहा था कि एकनाथ शिंदे अपने लोगों को चुनाव जीतने के लिए पचास-पचास करोड़ रुपए देने का वादा किया है। उसमें से पंद्रह करोड़ रुपए की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लोगों को जा रही है। सांगोला के जो गद्दार आमदार थे उनको ये पहली इंस्टॉलमेंट जा रही थी। अभी पांच करोड़ का तो हिसाब लग गया है और दस करोड़ रुपए छोड़ दिए गए। sanjay raut ने कहा कि दो गाड़ियां थी, उसी विधायक के लोग गाड़ी में थे, एक फोन आया और एक गाड़ी छोड़ दी गई। पांच करोड़ रुपए हमारे लोगों ने जब्त करवा दिए हैं। राज्य के लगभग डेढ़ सौ विधायक हैं जिनको ये पैसा अब तक पहुंच गया है, बाकी का पैसा भी जाएगा। राउत ने आगे कहा कि एक उदाहरण है कि मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस या अजीत पवार की तरफ से किस तरीके से पैसों का डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है। पांच करोड़ ये मामूली रकम नहीं है। मुख्यमंत्री के बंगले से एक फोन आया और पूरा मामला रफा दफा करने की कोशिश की गई। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास पूरे एविडेंस हैं, मुख्यमंत्री कार्यालय से यह सब ऑपरेट हो रहा है। तो साफ तौर पर यह आरोप लगाया है कि NDA के जितने भी प्रत्याशी हैं सबको पचास-पचास करोड़ रुपए देने का वायदा किया गया था।
15 करोड़ रुपए की पहली खेप जा रही थी, जिसमें से 5 करोड़ रुपए जब्त किए गए हैं और 10 करोड़ रुपए वाली जो कार थी वो सीएम ऑफिस से फोन आने के बाद उसको छोड़ दिया गया है। तो आप अंदाजा लगाइए कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के बाद महाराष्ट्र चुनाव जीतने के लिए पूरी कोशिश कर रही है। और कहा भी जा रहा था कि जब महाराष्ट्र चुनाव आएगा तो ऐसी तमाम खबरें आपको देखने की, देखने को मिलेगी। और पहले से ही uddhav thackeray गुट के तमाम नेता कह रहे थे कि धन बल का पूरा प्रयोग भारतीय जनता पार्टी करेगी। तो sanjay raut ने साफ तौर पर सीएम ऑफिस पर आरोप लगाया है और कहा कि जो दूसरी गाड़ी थी जिसमें ज्यादा पैसे थे, सीएम ऑफिस से एक कॉल आने के बाद वो मामला रफा दफा कर दिया गया है। मैं हवा में बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि सारा एविडेंस मेरे पास मौजूद है। समय आने पर सारी चीजें प्रूफ भी कर दी जाएंगी। देखिए, यही आरोप शरद पवार गुट के नेता भी लगा रहे हैं। शरद पवार गुट के नेता रोहित पवार ने पैसे का वीडियो ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि सत्ताधारी पार्टी के उम्मीदवारों को चुनाव की पहली इंस्टॉलमेंट के तौर पर 25-25 करोड़ रुपए दिए जाने की चर्चा है। उन्होंने कहा कि ये गाड़ी खेड़ शिवापुर के विधायक की है जो पकड़ी गई है, बाकी और भी 4 गाड़ियां गायब हैं। तो आप खेल समझिए कि किस तरीके से महाराष्ट्र में जो प्रत्याशी हैं उनको पैसे पहुंचाए जा रहे हैं और वो भी जो सीधे तौर पर आरोप लग रहा है कि सीएम ऑफिस देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार पूरी तरीके से पैसा डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये बड़ा आरोप है sanjay raut ने लगाया है। चुनाव आयोग को सामने आना चाहिए और एक एक पैसे का हिसाब देना चाहिए कि ये पैसा कहां से आया, क्योंकि जो कार जब्त की गई है, पकड़ी गई है, उनमें 4 लोग बैठे थे, चारों से पूछताछ जारी है, लेकिन मीडिया में कहीं भी इस पर डिबेट नहीं हो रहा है, कहीं भी खबर नहीं चल रही है, कहीं भी सवाल नहीं पूछा जा रहा है कि आखिर महाराष्ट्र चुनाव में इतने पैसे आए कहां से, एक गाड़ी के अंदर 5 करोड़ रुपए कहां से आया। क्या चुनाव आयोग कोई जवाब देगा? क्या भारतीय जनता पार्टी कोई जवाब देगी जो आरोप उस पर लग रहा है? महायुति गठबंधन क्या इस सवालों का जवाब देगा कि ये हमारे प्रत्याशियों के पास पैसा नहीं जा रहा था? तो मेन स्ट्रीम मीडिया पूरी तरीके से इस खबर को गायब कर दिया है, आपको नहीं बताया जाएगा और ना ही आपके सामने ये तमाम चीजें लाई जाएंगी। मैं खबर सुनकर हैरान हूं। आपने हरियाणा में सुना होगा कि कहीं पर 50 लाख रुपए पकड़े गए थे, लेकिन यहां पर एक गाड़ी के अंदर आप अंदाजा लगाइए कि 5 करोड़ रुपए, वो भी नगद, पांच पांच सौ रुपए की नोट, आप देखकर सहम जाएंगे कि आखिर देश का चुनाव कितना महंगा चुनाव होता जा रहा है और चुनाव आयोग की नाक के नीचे ये तमाम चीजें हो रही हैं, उसके बावजूद भी कोई ठोस कार्रवाई नहीं होती है। महाराष्ट्र में आदर्श आचार संहिता के बीच कार से जब्त हुए 5 करोड़ रुपए, sanjay raut ने साधा सरकार पर निशाना। महाराष्ट्र में नवंबर में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसे लेकर सभी उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं महाराष्ट्र में 15 अक्टूबर से आचार संहिता भी लागू हो चुकी है। इस बीच पुणे ग्रामीण पुलिस ने सोमवार को 5 करोड़ रुपए नकद जब्त किए। इसकी एक जानकारी अधिकारी ने दी। शाम को पुलिस नाकाबंदी के दौरान मुंबई बेंगलुरु राजमार्ग पर खेड़ शिवपुर प्लाजा के निकट एक कार से नकदी जब्त की है। तो आप अंदाजा लगाइए कि किस तरीके की खरीदो फरोख्त और किस तरीके की धांधली पूरी तरीके से महाराष्ट्र में जारी हो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है, क्योंकि जिस तरीके से यह आरोप सरकार पर महायुति पर लगा कि सारे प्रोजेक्ट अडानी को दिए गए, तो अब यह भी सवाल हो रहा है कि आखिर ये पैसे आ कहां से रहे? क्या अडानी को जो प्रोजेक्ट दिया गया था अब उसका चंदा दिया जा रहा है? धंधा लो चंदा दो के तहत चंदा अब अडानी सेठ वापस कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की पूरी मदद करने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, कल जिस तरीके से महाराष्ट्र से तस्वीर आई थी, योगेंद्र यादव के साथ धक्का मुक्की की गई थी। योगेंद्र यादव एक प्रोग्राम में गए थे और वहां पर लोगों से बातचीत कर रहे थे, लेकिन उनके साथ फिर धक्का मुक्की हुई। तो साफ तौर पर यह आरोप लगा था कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। तो अब जो तस्वीरें आई है, जो वीडियो वायरल हुआ और पैसों और नोटों की गड्डी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से वहां पर सारी चीजें हो रही हैं। लेकिन जो खबर मीडिया में बनी होनी चाहिए थी, मीडिया से पूरी तरीके से गायब है, उस पर कोई डिबेट नहीं, कोई खबर नहीं और कोई सवाल नहीं पूछा जा रहा है। इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।